दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. Uttar Pradesh विधानसभा चुनाव की जो सत्तावन सीटें हैं उनके लिए कल सुबह यानी थर्सडे को, बृहस्पतिवार को चुनाव होने जा रहा है, मतदान उनका संपन्न होने जा रहा है। ये पूर्वांचल की वो सीटें हैं जिन पर पिछली दफ़ा भारतीय जनता पार्टी को प्रचंड समर्थन मिला था और सत्तावन जो सीटें ये हैं उसमें छियालीस सीटें भारतीय जनता पार्टी के खाते में गई थीं और उसकी कुछ सहयोगियों को भी कुछ सीटें मिल गई थीं। लेकिन जो samajwadi party, जो इस वक्त मुख्य विपक्षी गठबंधन है, उसका नेतृत्व वो कर रही है, उसको महज दो सीटें मिली थीं। बहुजन समाज पार्टी को उससे ज़्यादा सीटें मिली थीं, पाँच सीटें, और कांग्रेस को एक सीट केवल मिली थी। तो हमारा ये कहना है कि अगर 2017 के चुनाव को देखें तो ये भारतीय जनता पार्टी के लिए प्रचंड बहुमत का क्षेत्र माना जाएगा। लेकिन इस गफलत में न आइए कि ये bjp का पारंपरिक आधार क्षेत्र है। आज़ादी के बाद से लेकर और 2017 के पहले तक भारतीय जनता पार्टी को इस इलाके में कभी भी बहुत बड़ा समर्थन नहीं मिला। 2012 के चुनाव में यहाँ पर Akhilesh yadav की पार्टी को 36 सीटें मिली थीं, 36। तो ऐसा नहीं है कि ये कोई भारतीय जनता पार्टी के बहुत बड़े जनाधार का क्षेत्र है, बल्कि यूं कहा जाए कि 2017 के आज जो चुनाव था बहुत खास चुनाव था, और खास चुनाव इसलिए था कि उस चुनाव में हिंदुत्व की लहर, पोलराइजिंग जो एक क्षमता जो भारतीय जनता पार्टी की थी, उसे काफ़ी, उसमें काफ़ी ताकत के साथ उसको उसने दर्शाया, ज़मीन पर उसको उतारा, और इस तरह उसने बहुत सारे जो समाज हैं, समुदाय हैं, जातियां हैं, उनको एक तरह से एक अम्ब्रेला में उसने उनको सामने ला दिया। लेकिन इस बार, इस बार पूर्वांचल के इस इलाके में जहां सत्तावन सीटों का मतदान कल सुबह से हो रहा है, वैसी स्थिति नहीं नजर आ रही है। उसके बहुत कुछ खास कारण हैं। पहला कारण यह है कि भारतीय जनता पार्टी के हिंदुत्व एजेंडे का यहां पर एकदम कोई उस तरह का असर बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा है जैसा 2017 के चुनाव में दिखा था, या इवन अतीत में भी कई ऐसे चुनाव थे, लोकसभा के भी चुनाव 2019 की अगर बात करें और 2014 का भी चुनाव याद करें तो उस तरह का कोई माहौल फिलहाल नज़र नहीं आ रहा है। यानी जिन जातियों, जिन समुदायों को हिंदुत्व के आधार पर हिंदू अम्ब्रेला के नीचे सबको इकट्ठा करने में भारतीय जनता पार्टी को काफ़ी बड़ी मदद मिली थी, अब वो सारी की सारी जो समुदाय हैं, सारी की सारी जो जातियां हैं, वो खंड खंड हो गई हैं। और दोस्तों इसमें जो एक बड़ा कारण है वो ये है कि जो इतने प्रचंड बहुमत से चुनी हुई जो दो सरकारें हैं, डबल इंजन की सरकार, केंद्र की मोदी सरकार और राज्य की योगी सरकार, इन दोनों सरकारों की परफॉर्मेंस को इस इलाके की जनता ने बहुत साफ ढंग से देखा और जिस नज़रिए से उसने देखा उस नज़रिए के बारे में कहा जा सकता है कि उसके पीछे उनके अपने मुद्दे थे। मुद्दा क्या था? उनका मुद्दा था कि लोगों ने वायदा किया था कि इस क्षेत्र में विकास की नदी बहेगी, जलधारा बहेगी, इतना ज़्यादा विकास होगा कि लोगों को रोजगार की कोई कमी नहीं रहेगी। लेकिन दोस्तों, दिलचस्प बात यह है कि 1822 के आसपास इस इलाके में, पूर्वांचल में एक फैक्ट्री बनी थी जिसका नाम था ओपियम फैक्ट्री, अफीम फैक्ट्री, वो गाजीपुर में बनी थी। और मज़े की बात है कि पूरे पूर्वांचल में वो एकमात्र कारखाना था उस इलाके में, उस दौर का। लेकिन आज भी अगर आप देखिए तो हालांकि गाजीपुर में सातवें चरण में चुनाव हो रहा है, लेकिन ये बलिया और गोरखपुर और ये सारे जो इलाके हैं आसपास हैं, इस इलाके में औद्योगिक विस्तार के नाम पर कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि जो मऊनाथ भंजन आजमगढ़ में जो एक घरेलू स्तर पर या हथकरघा उद्योग या छोटे मझोले जो इकाइयाँ थीं, वो सारी की सारी कोरोना दौर में ठप हो गई। और कोरोना दौर से पहले भी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के कारण पूरा औद्योगिक जो धंधा था वो चौपट हो गया। तो कुल मिलाकर लोगों ने अपने मुद्दों के आधार पर महसूस किया कि विकास के नाम पर उन्हें बेवकूफ़ बनाया गया है। तो मेरा ये कहना है कि जो अभी के हालात में पूर्वांचल के इस इलाके में जातियां, जातियां जो हैं वही खड़ी हो गई हैं भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ। और इसमें एक, एक जो फैक्टर है विकास का तो है ही है, दूसरा जो फैक्टर है इन तमाम जो खेतिहर जातियां हैं, खासकर OBCs हैं, खासकर जो EBCs हैं, ये इनके नाराज़ होने का एक कारण तो ये भी है, और वो भारतीय जनता पार्टी के नेता भी एक्सेप्ट कर रहे हैं दबी जुबान से कि योगी महाराज ने, जो मुख्यमंत्री योगी हैं, उनकी नीतियों के कारण, उनके बयानों के कारण, उनके कामकाज के कारण भी हिंदू एकता बिखर गई है। जो तथाकथित हिंदू एकता बनाई गई थी कुछ दिनों के लिए अलग-अलग कारणों से, अलग-अलग एजेंडे से, वो बिखर गई है। उन्होंने स्वयं ही अपने आप को डिक्लेयर किया ठाकुर और बताया कि आ, उन्हें इस बात का गर्व है कि वो इस बिरादरी से आते हैं। और यही कारण है कि ठाकुर बनाम ब्राह्मण हो गया, ठाकुर बनाम ओबीसी हो गया, ठाकुर बनाम दलित हो गया, ठाकुर बनाम मुस्लिम हो गया। तो ले देकर जो पूरा का पूरा ये हिंदुत्व का जो पूरा इनका एक एक जो एक एक नेटवर्क खड़ा करने की कोशिश की गई थी कि सभी जातियों को हिंदुत्व के तहत खड़ा किया जाए, वो हिंदुत्व सिर्फ कुछ अपर कास्ट कम्युनिटीज तक सीमित होकर रह गया है।
तो दोस्तों इसीलिए हमें याद आते हैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर, जो बार बार कहते थे कि हिंदुत्व और कुछ नहीं है, हिंदू कुछ भी नहीं है, ये जातियां हैं और जातियां सब अलग-अलग हैं, इस तरह से हैं कि इनको वर्ण व्यवस्था के अंदर डाला गया है, इसलिए हिंदू नाम की कोई चीज़ नहीं है, हिंदू के नाम पर सिर्फ जातियां हैं। और जातियों में इसीलिए अगर आज देखा जाए तो जातियों की जो एकता पोलराइजिंग इश्यूज़ को लेकर के मुसलमानों के खिलाफ तमाम और इस तरह के जो फिरका परस्ती बढ़ाने वाले, खासकर जो डिवीज़न समाज में पैदा करने वाले नफरत वाले जो मसले थे, उन पर जो इकट्ठा किया गया था जातियों को, वो जातियां आज मोहभंग का शिकार हो गई हैं, क्योंकि उनको लगता है कि उनको नौकरी नहीं मिली, उनके बच्चे पढ़ लिख करके जवान हुए और अब उनकी उम्र बीत रही है, उम्र बीतने के बाद भी उनको नौकरियां नहीं मिली। महंगाई बगैर किसी कंट्रोल के इतनी आकाश को छूने वाली महंगाई उन्होंने पहले कभी नहीं देखी थी। और कोरोना दौर में जो बद इंतजामी की गई उसका असर अभी भी लोगों के दिमागों पर कायम है। तो ऐसी स्थिति में दोस्तों ये एक बड़ा कारण है कि हिंदुत्व का कोई एजेंडा काम नहीं कर रहा है इस क्षेत्र में, पूर्वांचल में। और दूसरी बात कि सबसे बड़ी एक और परिघटना हुई है कि पिछली दफ़ा चुनाव में Akhilesh yadav, जो कि samajwadi party के बड़े नेता हैं, उनकी जो पार्टी थी स्वयं बिखराव का शिकार थी, अपने लेवल पर, सांगठनिक लेवल पर, परिवार के लेवल पर, और साथ में जो एक बृहत्तर गठबंधन सामाजिक स्तर पर बनना चाहिए था वो भी नहीं था। तो आज की तारीख में उनके साथ न केवल ओम प्रकाश राजभर की पार्टी है, उनके साथ भारतीय जनता पार्टी में कैबिनेट मंत्री रहे swami prasad maurya आए हैं। तो मौर्य और शाक्य बिरादरी जो कुशवाहा सरनेम लिखते हैं Uttar pradesh के ईस्टर्न पार्ट में, वे उन उन समुदायों में भी असर पड़ा है। राजभर साहब पिछली दफा भारतीय जनता पार्टी के से थे, के साथ थे, और यही नहीं, दारा सिंह चौहान जैसे लोग जो ईस्टर्न यूपी के इस इलाके में बहुत महत्वपूर्ण लोग हैं, और इसके अलावा वहाँ पर इसी इन इन समुदायों में खासकर चौहान बिरादरी जो है, जो नोनिया बिरादरी कही जाती है, उसकी अपनी रिप्रेजेंटेटिव पार्टी है जनवादी पार्टी, और वो जनवादी पार्टी, जनवादी समाज पार्टी, वह भी Akhilesh yadav के साथ इस चुनाव में साथ है पूरी तरह। तो कुल मिलाकर सामाजिक तौर पे भी Akhilesh yadav के गठबंधन ने जो एक, एक सोशल अलायंस बनाया है, वो भारतीय जनता पार्टी के कथित हिंदुत्व के अलायंस से इस बार बड़ा हो गया है, क्योंकि हिंदुत्व का जो अलायंस है उसमें तो ब्राह्मण और राजपूत, ब्राह्मण और ठाकुर, उनके कॉन्ट्रडिक्शन भी सामने आए हैं। इसके बावजूद दोस्तों मेरा मानना है कि जो, जो अपर कास्ट की जातियां हैं पूर्वांचल में, उनका बड़ा हिस्सा भारतीय जनता पार्टी के साथ है। तो कुल मिलाकर ले देकर अगर भारतीय जनता पार्टी को इस चुनाव में ज़्यादा से ज़्यादा सीटें पाने का अगर वो, वो सपना पाले हुए है, तो उसे किस पर निर्भर करना पड़ेगा? उन्हें निर्भर करे, कर करना पड़ेगा अपर कास्ट को यूनाइट करने पर कि अपर कास्ट की जो जातियां हैं वो उसको साथ दें, क्योंकि ट्रेडिशनली ये जातियां फिलहाल bjp के साथ हैं। लेकिन उसमें भी अब आप उदाहरण के तौर पे देख लीजिए बनारस, हालांकि बनारस में अगले चरण में चुनाव होना है, लेकिन वहां पर भी बनारस में जो प्रधानमंत्री modi की अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज है, वहां पर दक्षिणी शहर के दक्षिणी इलाके में ब्राह्मण समुदाय के उम्मीदवार बाकायदे samajwadi party की की तरफ से लड़ रहे हैं और उनके बताया जाता है कि वो जीतने की संभावना रखते हैं। तो इसी तरह से दूसरा जो एक सेगमेंट है जिसके बारे में bjp के समर्थकों ने खासकर सोशल मीडिया पर और टेलीविजन पर भी काफ़ी प्रचार किया कि लाभार्थियों का एक तबका भारतीय जनता पार्टी के साथ हो गया है। तो ये लाभार्थी कौन है? सरकारी योजनाओं का फायदा उठाने वाले या वो सुविधा पाने वाले। अब सवाल इस बात का है कि क्या दूसरी पार्टियों के लोगों ने ये बात संदेश नहीं उन गरीबों में पहुंचाया कि ये सरकार की योजना है, ये आम लोगों के जो टैक्स पेयर्स हैं उनके पैसे से आपके पास अनाज आ रहा है, आप आपके किसान जो पैदावार करते हैं उसी पैदावार का ये हिस्सा आप तक पहुंचाया जा रहा है। तो अब बहुत सारे लोग जो विपक्ष में हैं उनका ये कहना है कि लाभार्थियों का मामला ये बिल्कुल प्रचारित प्रचारित किया गया है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। सच यह है कि ये उत्पीड़ित जातियां हैं और उत्पीड़ित जातियों का बड़ा हिस्सा भारतीय जनता पार्टी से अब छिटक करके samajwadi party गठबंधन में आ गया है। दोस्तों, कई जगह ये चीज़ सामने दिखाई दे रही है, बौखलाहट भारतीय जनता पार्टी के नेताओं में। जैसे फाजिल नगर में चुनाव होना है और फाजिल नगर में रोड शो था, रोड शो था उसमें swami prasad maurya जो वहां पर चुनाव लड़ रहे हैं, samajwadi party गठबंधन के बड़े नेता हैं, उनके ऊपर स्वयं उन्होंने आरोप लगाया है और एफआईआर वगैरह भी इसमें दर्ज कराई गई है, इलेक्शन कमीशन को लिखा गया है कि भारतीय जनता पार्टी के समर्थकों ने उनका, उन्होंने कहा कि उन पर हमला किया और ये जो हमला था कई गाड़ियों को चकनाचूर कर दिया गया, तोड़फोड़ मचाई गई और कई लोग घायल हुए। तो ये चुनाव से ऐन पहले, ऐन पहले इतने बड़े नेता, इतने बड़े नेता पर इस तरह से हमला करना, मुझे लगता है कि ये उस बौखलाहट का कारण ही है कि ओबीसी जातियां निश्चित रूप से जो भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ी हुई थी 2017 में, वो, वो उनसे नाराज होकर के अलग हो गई हैं और कहीं न कहीं चुनाव क्षेत्रों में इसकी एक बौखलाहट देखी जा रही है। अभी भारतीय जनता पार्टी की लोकसभा मेंबर हैं संघ, संघप्रिय मौर्य और संघ, संघमित्रा मौर्य जो हैं वो swami prasad maurya की पुत्री हैं, उन्होंने भी अपने पिता का समर्थन कर दिया है भारतीय जनता पार्टी के डिक्टेट को बिल्कुल वायलेट करते हुए। तो ले देकर ये हालात पैदा हो गए हैं दोस्तों। और बिल्कुल आखिर में चलते चलते मैं बताऊं दोस्तों कि भारतीय जनता पार्टी जो कुल मिलाकर जो ये दावा करती है कि इस क्षेत्र में जो उसकी बढ़त है वो कायम रहेगी, अगर थोड़ी देर के लिए हम सोच भी लें कि चलो आ, हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी ने ग्रास रूट लेवल पर काफ़ी काम किया है तो ज़रूर कुछ न कुछ समीकरण उसके पक्ष में होंगे। लेकिन क्या वो छियालीस सैंतालीस सीटें हासिल कर सकती है आज के इस माहौल में, जब सोशल अलायंस के स्तर पर samajwadi party उससे आगे निकलती दिखाई दे रही है? तो मुझे ऐसा लगता है कि इन सत्तावन सीटों में वो आधी सीटें अगर प्राप्त कर ले, आधी यानी 25-24 के आसपास, तो भी बहुत बड़ी बात होगी। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि ईस्टर्न यूपी में, पूर्वांचल में कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को बहुत बड़ा धक्का लगने वाला है। और बिल्कुल चलते चलते mayawati जी की पार्टी भी Uttar Pradesh के इस हलके में काफ़ी डेंट उसके आधार में लगी है, उसके समर्थन में। जैसे एक तो एक घटना घटी, घटना पहले से भी चली आ रही थी, ये आरोप लगाया जा रहा था कि जिस तरह वो भारतीय जनता पार्टी को लेकर बहुत मुलायम है, बहुत कम बोलती हैं, डरी डरी सहमी सहमी सी उनकी पार्टी दिखाई देती है इस चुनाव में, बहुत कम एक्टिविटीज़ दिखाई दे रही हैं। तो इसका, इसके बाद एक घटना घटी और अमित शाह जी जो देश के गृह मंत्री हैं, उन्होंने एक बयान दिया कि mayawati जी की पार्टी के बारे में जब टिप्पणी पूछी गई, उनसे कमेंट पूछा गया, तो उन्होंने कहा BSP अभी भी काफ़ी रिलेवेंट है और उसको भी मुस्लिम कम्युनिटी में वोट मिल रहा है। इस तरह की उन्होंने बात कही। जब mayawati जी से अमित शाह जी के इस बयान पर पूछा गया तो उन्होंने कहा ये उनकी महानता है, ये उन्होंने अगर हमारी पार्टी की ताकत की बात की है, ऐसा इस तरह का उन्होंने एक वक्तव्य दिया, तो ये उनकी महानता है। अब सवाल इस बात का है कि mayawati जी यानी BSP की सुप्रीमो, उनकी ये राजनीतिक व्यापकता कहिए या अमित शाह जी की महानता कहिए, तो महानता और व्या-, व्यापकता के इस चक्कर में कहीं ना कहीं बहुजन समाज पार्टी दलित समाज में भी एक हिस्से में दलित समाज के, खासकर उस हिस्से में जो अपेक्षाकृत पढ़ा लिखा है, ज़्यादा समझदार है, कहीं ना कहीं एक संदिग्ध हो गई है, उस पर भी सवाल उठ रहे हैं। और यही कारण है कि दलितों के एक हिस्से में samajwadi party अलायंस के प्रति समर्थन देखा जा रहा है, कई जगह वो कांग्रेस में भी छोटे स्तर पर देखा जा रहा है, कुछ हिस्से बहुजन भारतीय जनता पार्टी की तरफ भी गए हैं। तो इस चुनाव में पूर्वांचल में जिसने इस, इस सेगमेंट में 5 सीटें उसने जीती थी जहां चुनाव होने वाला है कल, लेकिन इस बार ऐसा नहीं लगता कि बहुजन समाज पार्टी को पूर्वांचल में बड़ी बढ़त या ज़्यादा कुछ हासिल होने वाला है। तो दोस्तों, इन शब्दों के साथ आज बस इतना ही, और वो ये अंतिम वाक्य कि पूर्वांचल की लड़ाई में अगर भारतीय जनता पार्टी काफ़ी पीछे हटी तो उसे बहुमत मिलना नामुमकिन हो जाएगा। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।